नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ अमरूद की एक बहुत ही ज़बरदस्त नई टेक्निक विकसित की गई है, जिसको Taiwan Guava के नाम से दोस्तों जाना जाता है। ये बहुत ही नई प्रजाति है दोस्तों। इसमें क्या है कि जो आमतौर पर हमारे यहाँ पर अमरूद की पौध लगाई जाती है वो बहुत लंबी प्रक्रिया होती है, वो तीन से चार साल में आपका अमरूद का फल देती है। इसकी सबसे बड़ी खास बात यह है कि आपको मात्र छः महीने में ही अमरूद की फल देने लगता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इसकी खेती की डिटेल के बारे में, कहाँ से आपको बीज मिलेगा, कहाँ से इसकी पौध मिलेगी, कैसे इसको लगाया जाता है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये अमरूद तीन प्रकार से होता है। जैसे Taiwan Guava वाइट, सफ़ेद रंग इसमें होता है अंदर से अमरूद में, दूसरा होता है रेड या पिंक कलर का, और तीसरा होता है इसमें येलो कलर का। तीन टाइप में, तीन वैरायटी में ये मिलता है। सबसे खास बात दोस्तों इस अमरूद की होती है कि ये अकेला ही लगभग एक किलो के समथिंग ये अमरूद का वेट हो जाता है। इतना बड़ा अमरूद इसमें जो है निकलता है। जैसे 700 ग्राम, 800 ग्राम, कोई कोई एक किलो के आसपास तक इसमें एक अमरूद का साइज हो जाता है। अब सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि ये आखिर क्या, कैसे इसकी प्लांट आपको मिलेंगे। देखो, इसके प्लांट आपको मिलेंगे टिश्यू कल्चर टेक्निक के माध्यम से ये तैयार किया जाता है। वही प्लांट इतना इफेक्टिव होता है। अगर आप टिश्यू कल्चर को छोड़कर बीज वाला अमरूद का प्लांटेशन करेंगे तो वो दोस्तों आपको कम से कम दो से तीन साल बाद जो है फल देगा। बहुत ही लंबा समय उसमें लगता है। इसलिए जब भी आप पौध लगाने की सोचें तो आप टिश्यू कल्चर टेक्निक से तैयार किया हुआ अमरूद का Taiwan Guava या ताइवान अमरूद का प्लांट ही लें, इस बात का आप ख्याल रखिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसकी कैसे, देखिए आप सबसे पहले क्या कर लीजिए, अपने खेत में, अपने प्लॉट में आप अपने उसमें तीन से चार मीटर के बीच की दूरी पे एक बाई एक मीटर के गड्ढे बना लीजिए। एक बाई एक मीटर के आप पूरे गड्ढे बना लीजिए, तीन से चार मीटर उनका डिस्टेंस होना चाहिए। इस हिसाब से अगर मैं आपको एक एकड़ का हिसाब बताऊं तो एक एकड़ में लगभग आपके 900 के आसपास अमरूद के पेड़ लग जाएंगे। तो 900 पेड़ दोस्तों आपके लग जाएंगे। चार फीट की उनके बीच की दूरी होगी और सिदाई में भी चार फीट की दूरी होगी और एक रो से दूसरी रो के बीच भी चार फीट की दूरी होगी। दोस्तों इस पेड़ की ज़्यादा हाइट नहीं जाती है, ये कम से कम दो से तीन मीटर हाइट इसकी जाएगी मैक्सिमम। और दूसरा, इसकी जो गोलाई होती है, जो सरकमफ्रेंस होता है, वो भी लगभग दो से तीन मीटर जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो ये क्योंकि नया एक डेवलप किया गया है, इसमें आपको आ, इतना ज़्यादा प्लांट फैलाव नहीं लेता है, तो बहुत आसानी से आप इसमें जो है अमरूद अमरूद की तुड़ाई वगैरह कर सकते हैं, उसमें भी आपको आसानी होगी। देखिए सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है कि ये इसमें एस्कॉर्बिक एसिड होता है अमरूद में, तो वो जिस कारण से इसको लोग सेवन करते हैं और इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड मार्केट में होती है। अब बात करते हैं कि दोस्तों ये कैसे इसको हम बेचेंगे, मार्केट आपको कहाँ मिले। देखिए सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि ये अमरूद को आप कम से कम एक से दो हफ्ता तोड़ के अपने घर पर रख सकते हैं। इस अमरूद को कोई दिक्कत नहीं होती है, कोई ख़राबी इसमें नहीं होती है। हाँ, अगर गर्मियों का सीज़न है तो वहाँ पर आप एक हफ्ता मान के चलिए, लेकिन अगर नवंबर दिसंबर की बात है, सर्दियों की बात है, मौसम टेम्परेचर आपके यहाँ पे थोड़ा सा कूल रहता है तो आपको दो हफ्ते तक ये आराम से आपके स्टोर में रह जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दूसरा दोस्तों देखो, मार्केट तो बहुत ज़्यादा इसकी अवेलेबल है, इसके अलावा आप इसका बाय प्रोडक्ट भी बेच सकते हैं, उसमें आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल जाएगा। जैसे कि आपने आ, इसका अमरूद का जैम, जेली, जूस निकाल के और अमरूद के सीड की प्लांटिंग करके उन्हें आप दोबारा से रीसेल कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों मार्केटिंग की कोई दिक्कत नहीं है, माल आपके पास होना चाहिए, माल आपका हाथों हाथ बिक जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अब मैं बात करता हूँ कि एक एकड़ में आपको कितना बेनिफिट इससे होने वाला है। देखो, मैंने बताया कि चार फीट की चार मीटर चार फीट की डिस्टेंस में इसका पौधा आपका लगना है, तो एक एकड़ में लगभग ये 900 प्लांट आपका आता है। देखिए, एक सीजन में एक अमरूद का पेड़ लगभग 30 से 40 किलो अमरूद आपको दे देगा। ये मैं दोस्तों मिनिमम लेके चल रहा हूँ, 30 से 40 किलो वो देने वाला है। अब वो 30 से 40 किलो अगर देगा तो आप मान के चलिए 900 आपके पेड़ हैं, पूरी कैलकुलेशन आप करेंगे तो कम से कम 10 लाख रुपए का आपका एक सीजन में काम होने वाला है मात्र अमरूद की सेलिंग से, वो भी मात्र 900 पेड़ लगाकर। तो दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छा बेनिफिशियल और एक नया प्लांट है जिसको आप करके बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। जो हमारे आ, चले आ रहे हैं परंपरागत खेती के तरीके या फलों की खेती, उसमें थोड़ा सा अगर आप बदलाव करेंगे, नई चीज़ें उसमें लेके आएंगे, इनोवेटिव टेक्निक्स इस पर काम करेंगे और कुछ नया इसमें करेंगे तो बहुत अच्छा बेनिफिट आपको मिलने वाला है। जैसा मैंने कि बताया आपको, ये सारी चीज़ें हैं। तो इसके अलावा दोस्तों अगर आप खेती में इंटरेस्टेड हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर मैंने बहुत सारी अन्य ऐसे ही नई नई टेक्निक्स के बारे में जानकारियाँ मैं देते रहता हूँ, किसानों का इंटरव्यू लेते रहता हूँ। इससे पहले मैंने अपनी काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं, चंदन की खेती, काली हल्दी की खेती, तुलसी की खेती, स्ट्रॉबेरी की खेती, इस तरीके से काफ़ी सारी बहुत लंबी लिस्ट है। उनको भी देखकर आप, हो सकता है आपके यहाँ पे आपके दिमाग में कौन सा आइडिया क्लिक कर जाए और आप उस पर काम करके बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो ये था दोस्तों मेरा आज का Taiwan Guava के ऊपर वीडियो। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ज़रूर ये काम आप शुरू कीजिए और बहुत अच्छा मुनाफा कमाइए। Thank you दोस्तों।